नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आठ की फाइट में मैं रविंद्र सिंग आपके साथ और आज आठ की फाइट का मुद्दा है हिंदूओं पर बयान राजस्थान में संग्राण दरसल नेता प्रतिपक्ष और कॉंग्रेस लीडर राहुल गांधी द्वारा हिंदूओं पर दिये गए बयान के बाद बवाल मचा हुआ और राजस्थान में भी लोगों का आक्रोश फूट पड़ा और हिंदू संगट्नों ने कदेश भर में कई जगा विरोध प्रदर्शन किया संतों और प्रदर्शन कारियों ने राहुल गांधी की संसर्थ सदस्यता रद्द करने की मांगती है संतों ने कहा कि अगर हिंदू समाज हिंसक होता तो टुकडे टुकडे करने वाले गैंग का सफाया हो चुका होता हिंदू हमेशा सहन करता रहा है और इसका फायदा ही सभी समाज और लोग उठा रहे है आपको बता दे कि सुमवार को लोगसभामी राहुल गांधी ने राश्पकी का विभाशन पर हो रही चर्चा में हिस्सा लेते हुए कठित तोर पर हिंदू को हिंसक बताया था उनके इस बयान से हिंदू में आक्रोश व्याथ है चर्चा इसी पर होगी पहले एक छोटी सी रिपोर्ट आपको दिखा था राहुल गांधी की हिंदूओं पर टिपणी पर राजस्थान में फूटा घुच्सा संत समाज उत्रा सडकों पर माफी मांगने की मांग संतों की दो टूग बरदाश्थ नहीं करेंगे हिंदू समाज पर खलत टिपणी हिंदूओं पर बया राजस्थान में संग्रा चर्चा की आईए शुरूआत करते हैं हमारे साथ खास महमान जुड़ चुके हैं आईए एक एक करके उनी का स्वागत करते हैं मेरे साथ लक्ष्मिकान धारदवाज बीजेपी से हैं बहुत बहुत स्वागत लक्ष्मिकान जी आपका कर आए हैं उसका एक पन्ना आपने खुला हुआ है पैन उस पर रखा हुआ है ज़रा बता दीजे बड़ी पड़ाई लिखाई करके आप आए हैं संथ समाज पूरा सडकों पर उतर चुका है क्या पढ़ाना चाहेंगे उनको रविंदी जी जो आदमी असली में हिंदू होता है और जो धर्म निल्पेक्ष व्यक्ति होता है कॉंग्रेस पार्टी का या अपनी पार्टी का वास्तों में इमानदार कारेकरता होता है उसको पड़ लिखे आने की आवश्यक्ता नहीं है कॉंग्रेस पार्टी के तमाम कारेकरता हों में वो संसकार है कल भारतिय जनता पार्टी के संसकारों को हमने प्रदेशित क्या बताया हमने कल राउल गांदी जी ने देश के तमाम मुद्दों को लोकसवा में बताया गरीबी पे गरीब अमिर की जो खाई बढ़ गई है उस पे पहलवान पे रुजगार पे महंगाई पे जवान पे किसान पे तमाम लंबे चोड़े मुद्धे देख और उसके एक साथ नीट के पेपर में जो चीट कभारति जिन्ता पार्टी कर रही है जिस पे भारति जिन्ता पार्टी के प्रवक्ताओं को चैनल पर डिबेट होने पर जाने के लिए बना किया हुआ है उन तमाम मुद्धों को भारतिये जनता पार्टी के मुद्धों को देश के मुद्धों को राउल गांदी जी ने चुआ साथ में राउल गांदी जी यह भी कहा कि यह जो भारतिये जनता पार्टी के नेता जो हिंदू के ठेकेदार बनते यह यह शब्द उनोंने कहे और भारतिय जन्ता पार्टी ने हो तमाम मुद्धों को छोड़ा और हिंदू शब्द उठा लिया अभारतिय जन्तापाटी आप चाहत hä आरिश्स पत्रकार यह आप नहीं राजगुमार जी देखे मैं सवाल आपसे ये करना चाह रहा हूं कि जो हिंदू संगठन है देखे एक और खास पैमान भी लक्षमिगान जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ विशेश तो पर जो हिंदू संगठन है प्रदेश भर में प्रदर्शन हो रहा है देश भर मे हिंदू संगठन की तरफ से वीरोध किया गया संत समाज उत्रा उन्हां आपने भी देखा और बार बार देखा और सुना होगा हम भी लाइव देख रहे थे सुन रहे थे निस एक राजस्थान पूरी स्पीच राहूल गांधी की दिखा रहा था जब वो संसत में बोल रहे जब प्रधान मंत्री नरेन मुदी उठे रोका बीच में कहा कि आप पूरे समाज को कैसे कह सकते हैं तब राहुल गांधी ने अब स्पष्टिकर्ण कह लीजे या यह कह लीजे कि अपनी सप्लिमेंट तरीके से उनको बयान दिया या कह लीजे कि उनको लगा कि उन्हें गलत बयानी करती है तब उन्हें कहा कि बीजेपी के हिंदू की बैबात कर रहा हूं तो पहले तो उनके मूंसे हिंदू ही निकला था तो यह समाज जो हिंदू समाज उत्रा है सड़को पर यह उनकी नाराजगी है यह बीजेपी की नाराजगी नहीं है तो 400 बार होते, राजस्तान में 25 बार होते, बहुत अच्छी बात आपने कही राज़मार जी और हिंदुस्तान का हिंदुस्तान नाराज हुआ है, लेकिन अगर बीजेपी फैजाबाद लोकसवा सीट से, जिसमें आयोध्या विधान सवा सीट भी आती है, वहां से चुनाव ह तो इसका मतलब यह नहीं हो जाता कि जीते हुई पार्टी या जीते ही पार्टी का गटबंदन किसी वर्ग विशेश को कुछ भी कहे अगले पांच सालों के लिए उसको खुली छूट नहीं मिल सकती है हमाई साथ एक और खास महमान जुड़ चुके हैं मैं उनका भी बहुत करूंगा और उन्हीं से सिदा सवाल करता हूं रामदास जी महराज हिंदू संत है बहुत बहुत स्वागत है रामदास जी महराज जी राहुल गांधी की तरफ से और फिर उसके बाद कॉंग्रेस की तरफ से ये कहा गया कि ये तो उन्होंने बीजेपी के हिंदू के लिए क रहा तो फिर हिंदू संत हिंदू समाज नाराज क्यों है सरकुपर क्यों उत्रा हुआ है माफी मांगने पर क्यों आप कह रहे हैं राहुल गांदी को संसद में परतिपक्ष नेता स्री राहुल गांदी ने जो कहा है वो सकल हिंदू समाज के लिए कहा है उन्होंने भाजपगा नाम लेकर के नहीं कहा उन्होंने सकल हिंदु समाज को इनसक बताया है और मैं निवेदन नहीं उनसे ये किरना चाकूचना भी चाहता हूं कि आतंगवादी गतिविदियां होती है कभी राउल गांदी ने उन आतंगवादियों का विरोध के लिए दो सब्द कहे किया देश में इतनी समस्याई लो जिहाद है गोहत्या है कभी स्री राम जनम भूमी उद्गाटन के लिए भी तो विरोध किया है इनकी गतिविदिया कैसी है हिंदु विरोधी गतिविदिया हैं इनकी जब इनको बोट लेना होता है तो यह जन्यों कमीज के उपर कुर्ते के उपर जन्यों पाल लेते हैं मंदिर मंदिर में ठोक लगाते हैं अपने को हिंदू प्रामण कहते हैं फिर तो यह भी हिंसक है यह दिरावुल गांदी अपनी कहा ची हिंदू मतलब बीजेपी नहीं है कोई हिंदू नहीं हिंदू तो हिंदू ही है हां एक पार्टी है कोंग्रेस पी एक पार्टी है और लिए कि दिकत नहीं नहीं है हिंदू कोई पाल्टी नहीं है ये बीजेपी के उपर आरोप लगाते हमें कोई दिक्कत नहीं थी हिंदू समाज को कोई दिक्कत नहीं थी इन्होंने सकल हिंदू समाज को इंसक बताया है ये साधरन बात नहीं है ये सोचनिये बात है और बहुत गंबीर बात है सकल हिंदु समाज के लिए बहुत गंबीर बात है ये मतलब क्या खुलकर बताईए गंबीर किस तरह से आप मान रहे हैं गंबीर इसलिए है कि ये हमेशा ही तुष्टी करन की नीचिया करते रहें और हिंदु समाज का इस तरह से विख्ञन करते रहे अभी भी इसी तरह की जो द्रश्टी कौन रख रहे हैं ये ठीक नहीं है राजकुमार शर्मा जो यहां रामदाजी महराज जी ने कहा मैं दिगविजय सिंग की उस बात का उलेख नहीं करूँगा जिसमें उन्होंने कहा कि जो बटला हाउस में आतंकी मारे गए थे रात भर रोई थी सुनिया गांदी मैं उसके पर नहीं पूछूँगा लेकिन इस पर जरूर पूछूँगा कि लव जिहाद गौहत्या और जो एक विशेश धर्म के लोगों की तरफ से आतंगवादी गत्विदियां की जाती है क्या कभी राहुल गांदी ने उसकी निंदा किये भस न किये बताइए उधारण दीजे मुझे रवेंदर जी रामदाजी महराजी को आपके चैनल पे मैं पढ़ाम करता हूँ हमारे हिंदुस्तान के जिम्हिदार नागरिक हैं हमारे संत हैं उनको कॉंग्रेस पार्टी भी पढ़ाम करती है और हम भी पढ़ाम करते हैं अब भारतिये जंदाबाडी चाहती है कि इसको मुदाबना लो और भारतिये जंदाबाडी इसको मुझा बराले में काविया नहीं हो पाएगी। कि जो बाते करते हैं उन लोगों को कभी राहूल गांदी ने कुछ कहा क्या। कॉंग्रेस की तरफ से कहा गया था कि हिंदू की ठेकेदारी बीजेपी ना किया करें। कि कॉंग्रेस भी एक पार्टी है बीजेपी भी एक राजनितिक दल है। ठीक है रविंदर जी पहले तो मैं ये जो क्योंकि ये बहस कोई छोटी बहस नहीं है और ये क्योंकि का चरित्र है कि जिसके एक नेता जिनके नेततों में 404 सिटेन की किसी जमाने में आया करती थी। उनके पुत्र टीन चुनाओं में मिला कि दो सो क्रोस नहीं कर रहे हैं तीन चुनाओं में मिला कि भी इसको धूल चटा दी भगवान करें ऐसे धूल चाटते रहुआ और दूसरी तरफ शिपवरल चंकामत जाना है तो और भी इसका स्लीव कि आगाने मुटते दियूसरी सिपनार्फिया है जो लोग अपने एपको तो हिंदू कहते हैं वो राजकुमार की जो लोग अपने आप डिंडू कहते हैं मेरी बात पूरी होने दीजे मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता होंगे और कॉंग्रेस पार्टी के जुड़ेवे लोगों के कान ठीक ठाक होंगे क्योंकि राहूल गांधिन के कान ठीक ठाक करते रहते हैं हमेशा इन्होंने बहुत स्पस्ट रूप से सुन लिया होगा कि राहुल गंधी ने जो बोला उसमें कहां BJP का नाम लिया कहां RSS का नाम लिया देखे रविंदी बात यहीं रूखती क्या होता है कि आप अगर नाम लेंगे या मैं नाम लूँगा तो मेरी दस पीडी पहले भी मेरे पिता जी मेरे दादा जी मेरे पर दादा जी हिंदू थे लेकिन समझ्च्या कहां होती जब दादा पार्सी होता है मा इसाई होती और करके हमारे हस्ती लोगों को कॉंग्रेस पार्टी के मर्मॉन साढynthesis साशन में मार कर चले गए नाम लेपाएंगे कॉंग्रेस पार्टी के प्रवड़ता किस ने मारे, किस दरम से थे, जबान सुख जाएगी, हलाक तक जाएगा, लेकिन हिंदूों को अपमानित करने का, हिंदूों के बारे में तुछ टिपणी करने का, कॉंग्रेस पार्टी का एक अपना चरित रहे, गांदी रो दी थी, सल्मान कुष्षिद ने कहा, और वो कौन से बाटला हॉस के अंकाउंटर थे, आतंकी थे, आपको पता है, वो बाटला हॉस के वो आतंकी थे, जो के जो लोग जेपूर के बंबलास्ट में सामिल थे, तो उनको देखकर, उनकी लाशों को देखकर, सोनि भी कहते हैं, और ये लोग हिंदू का बोट लेने की सोचते हैं, तीन चुनाव मिलाकर दो सो सीटे पाड़नी कर पाएं, क्योंकि हिंदू अब इनके असली एजंडे को समझ गया है, लक्षमी गांजी सवाल दीजेगा, संत, समाज, नाराजों का सरकों पर उतरा है, बीजे जिस देश में 125 करोड लोग रहते हो, एक धरम को मानने वाले, उनकी भावनाओं का हथ, उनी के संसद में किया जाता है, और ये मांग नहीं मानी जाती है, तो फिर आगे क्या कदम होगा, और किसी राजनितिक दल का सपोर्ट चाहिए क्या आपको, तीन सवाल एक साथ, राजनितिक दल का सपोर्ट तो नहीं चाहिए, लेकिन सकल हिंदु समाज को हिंसक बताना एक बहुत गंबीर विसे है, और ये आजगा विसे नहीं है, कॉंग्रेस पांटी हिंदु समाज के उपर पहले भी करती आई, जैसे जेपूर के अंदर, राउल गांदी जी ने ये क अभी भारत वरस के निकले हुए पांच वरसों में, स्री राम नौमी और हनुमान जैनिति पर कई जगह अटेक हुए हैं साथ राजियों में, कॉंग्रेस ने एक सब्द भी नहीं कहा, अभी अमर्नावां वेश्णों देवी मंदिर पर वहां जो एक बस के उपर आतंगवा में बैठती जा रही है कि कॉंग्रेस हिंदुत विचारधारा का विरोध करती है, हिंदुत का विरोध करती है, अब क्या मांग है संत समाथ की, संत समाथ की ये मांग है कि इनको माफी मांगना चाहिए कि मैं हिंदु समाथ के लिए परती जो दिया गया हिंसक जो सब्द है, उसके लिए में शमा चाहता हूँ अगर नहीं मांगी तो नहीं मांगी तो हम विरुदा भास तो करते ही रहेंगे राजकुमार शर्मा जी क्या माफी माफी माँगेगी और क्या कॉंग्रेस पार्टी ने मैं बहुत पीछे नहीं जाता जो वैश्णो देवी में जा रहे है शद्धालूओं के ऊपर अटेक हुआ उसकी निंदा कि सेने ताने की याद है आपको मुझे तो याद दी है और मैं कर आँज ये देश सभी चाहते हो सभी धर्मों का है गांदी माफि मांगे के राहूल गांदी के अंदर नेपक साहाशी नहीं है, राहूल गعन्दी, राहूल गांदी नेपक के फञे hands पर हो मांगे, मैं कह रहूँ भारतिये जिंदा पार्टी, उन मैंने कहा उस पूरे भाषन गेंदार हिंदू शब निकाल के लाई है और मुदों से बढ़काने का बार बार का रहे है इसी पर मैं जवाब आपसे लेता हूँ रावलु गांधी का जो भाषन था उसमें उन्होंने करी 20 विश्यों को सामने रखा था लेकिन हिंदू पर बोलन पी की तरफ से आक्रम और संसमाज की नाराजगी कितना नुकसान पहुझा सकती है तो हिंदू की बात को नहीं लाके जो डूसरे मुद्धे हैं तो इसको भी रख सकते हैं और यदि कहना हम से यह विवादित बयान नहीं देते तो मुझे लगता है कि उनका भाषन एक अच् कुमार की जो कांगरेश के प्रवक्ता है यह संसद में होते तो मुझे लगता है इस तरह का भाषन नहीं देते जैसा क्या नाम से राहूल गांदी ने हिंदियों के बारे में दिया गया है अब उसको शिवतार नहीं कर लिए कांगरेश यह कह रहे है कि क्या नाम से यह तो स होता तो चार लाक लो चार लाक हिंदू कश्मी के बगाई में जाते वह इंसा करते वह लड़े नहीं और चिप्टार महां से आगए इसको उन्हों ने बदास किया हिंदू शही शुरू है इसलिए आज देश में लेकर एस पिमित्तल साहब उनका यह कहना है कि BJP के हिंदू लगता है आपको एक राजी तिक दल हाँ ने जो बार बार क्या नाम से पार्टेट बुक लेकर ये कहता है कि हमें लोगपंत की रक्षा करनी है, हमें सभीदान की मुझे लगता है कि जो अबेन मा है वो खुद क्या नाव से कांग्रेश पार्टी के और से की जा रही है अम आप से जानना चाह रहा हूं कि अब संसमाज क्या कांग्रेस से कहना चाहता है राहूल गांधी से क्या आप लोगों की अपेक्षा उम्मीद है संसमाज हिंदू समाज का जञागरन करेगा और हिंदू समाज ही इनके खिलाब पड़ा होगा और ये निश्यत मानिये कि हिंदू समाज जिनकी अनतकरण में क्योंग्रेस के प्रतिय घ्र्णा सी उत्वन्होंने लग गई आने वाले समय में यही स्थित्या रही तो होगी लेकिन कॉंग्रेस तो बार बार यह कह रही है कि आयोध्या में तो बीजे पी हार गई वो इस चश्मे से देख रही है अब वहां की प्रस्थित्या कैसी रही है नहीं उनका यह कहना कि आप राम का मंदिर बनाने का लाने का द कि इस देश के अंदर निवास करने वाला हर विक्ति यहां का नागरिक है और कॉंग्रेस में कहना चाहूंगा कि वह पुराणों का भी अध्यान करें जिसमें लिका है हिंदूस्तान उचयते हिंदू का रने का इस्तान है हिंदू समाज का सबका ही है पर लक्षमी कांजी अवाब ये को बताईए किया है ग्यापन भी कही तरह के सौपे गए हैं और सांसदी खत्म करने तक की बात रहूल गांधी की कही गई है देखे पहली बात तो जो बार-बार ये अयोध्या की बात उठ रही है तो मैं बता दू कि अयोध्या से भारतेंता पार्टी 4000 वोटों से जीती हैं फेजाबाद से चुना वहा रहे हैं और आप ये अगर इसी कि तो आहदार पर तुलना करेंगे तो वारानत्सी में कॉंग्रे अध्यारी वाजपी रहें इसे बड़े बड़े नाम देश में देश में नेता परतिपक्ष के रूप में रहे हैं वहां इस तरह के चिछोरे नेता परतिपक्ष अगर आने लग गए तो देश के लोकतंतर को स्वाबावी गृप से खत्रा उत्पन हो जाएगा देश के सव पचना चाहिए चाहिए कोई भी पार्टी और कौंग्रेस को भी ये अब समझ लेना चाहिए राज कुमार जी रभलत काम तो तो फिर उसके लिए आपको निंदा भी करनी चाहिए इसका भी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि इसी लिए तुष्टी करने के आरोग कॉंग्रेस पर लगते हैं लगाए जाते हैं अब आप उसको कुछी भी चश्मे से देख सकते हैं चारों मेमारों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा उमीद ये करते हैं कि संत समाज की नाराज़गी दूर होगी अब वो कैसे दूर होती है उता गयाने वाला मत रताएगा पिलहाल आठ की फाइट में आज इतना है